तो जय हिंद, आप सभी का मेरे डिफेंस चैनल पे स्वागत है। तो आज की डिफेंस अपडेट वीडियो में हम यह डिस्कशन करने वाले हैं कि फ्यूचर में आपको स्वदेशी फाइटर जेट में Kaveri Engine देखने को मिल सकता है या नहीं मिल सकता है, और अभी फ़िलहाल Kaveri Engine का क्या स्टेटस है इसके बारे में हम डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। तो अगर आप मेरे डिफेंस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत ज़रूर लिखेगा। और उसके अलावा अगर आपको मेरा डिफेंस के रिलेटेड कंटेंट अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक भी कर सकते हो, और आपको डिफेंस के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप अपना क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, जिसका आंसर मैं अपने आने वाले वीडियो में दे दूंगा। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो को शुरू करते हैं। अभी फिलहाल आप सभी को पता होगा कि Kaveri Engine का ड्राई वेरिएंट तो सक्सेसफुली डेवलप हो गया है, जिसको भारत के स्वदेशी घातक यूसीवीए में लगाने वाले हैं। पर अगर इस इंजन में आफ्टर बर्नर सेक्शन को भी लगा दिया जाता है तो Kaveri Engine 75 से लेकर 77 किलोन्यूटन तक की थ्रस्ट को प्रोवाइड करवा सकता है। पर अभी फिलहाल जो Tejas mark one FighterJet है उसकी थ्रस्ट की रिक्वायरमेंट है 85 किलोन्यूटन, तो लगभग 10 किलोन्यूटन कम थ्रस्ट Kaveri Engine प्रोड्यूस कर रहा है। तो Kaveri Engine में थोड़े बहुत मॉडिफिकेशन के बाद जो Kaveri Engine है वो 85 से लेकर 90 किलोन्यूटन तक की थ्रस्ट को प्रोवाइड करवा सकेगा। अभी फिलहाल जी टी आर ई के द्वारा प्रयास किया जा रहा है कि जो Kaveri Engine मैक्सिमम 75 किलोन्यूटन तक की थ्रस्ट को प्रोवाइड करवा रहा है वो उससे भी ज़्यादा बढ़कर 85 से लेकर 90 किलोन्यूटन तक की थ्रस्ट को प्रोवाइड करवा सके, जिसको आगे जाके Tejas mark one FighterJet में लगाया जाए। और उसके अलावा बात करें तभी फिलहाल भारत कई सारे फॉरेन कंट्री के साथ जॉइंट वेंचर भी कर रहा है Jet engine को डेवलप करने के लिए, तो उसका भी अच्छा खासा एक्सपीरियंस भारत को मिलेगा, जिसको यूज़ करके भारत Kaveri Engine को अच्छे से डेवलप भी कर पाएगा। तो फ्यूचर में आपको स्वदेशी फाइटर जेट में Kaveri Engine देखने को मिल सकता है। उसके अलावा बात करें तो उसको डेवलप करने में उतना ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, क्योंकि पहले भारत के पास प्रॉपर टेस्टिंग फैसिलिटी भी अवेलेबल नहीं थी। पर अभी फ़िलहाल भारत को जो I M C mark one और मार्क टू के लिए Jet engine को डेवलप किया जाएगा तो proper jet engine testing facility भी होगी, और इसके अलावा अच्छा खासा एक्सपीरियंस भी भारत को मिल पाएगा फॉरेन कंट्रियों के द्वारा। तो होप आपको मेरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।